बॉलिवर्ड इंडस्ट्री में धमाल मचा रहे कुछ स्टार्स की फिल्मी दुनिया में आनी की कहानी काफी दिल्चस्प है अक्षे कुमार से लेकर अनुषका शर्मा तक को फिल्म लाइन में आनी से पहले जस तरह से ओफर मिला है ये जानकर आप हैरान रह जाएंगे इंस्टार्स की कहानी जानकर आप यही कहेंगे कि गजब की किस्मन लेकर पैताख हुए हैं ये सितारे अक्षे कुमार अक्षे कुमार ने कभी थाइलेंड के हुटल में वेटर की नौकरी की है तो कभी मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग दे मुंबई में मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग के दौरान उनको मॉडलिंग करनी की सल्हाद मिली इसके बाद तो अक्षे कुमार ने मॉडलिंग का रास्ता पकड़ा और आज वो बॉल्लवुड इंडस्ट्री में उनका सिक्का चलता है अनुशका शर्मा अनुशका शर्मा फिल्म इंडस्ट्री में पॉपिलर आक्ट्रिसिस में से एक है अनुशका शर्मा को बैंगलॉर के एक जीन सेंटर में फैशन डिजाइनर वेंडल रोडरिक्स ने लेखा था वेंडल रोडरिक्स ने उन्हीं मॉडलिंग का ओफर दे दिया इसके बाद अनुशका शर्मा ने मॉडलिंग की तरफ कदम बढ़ाया और फिल्मों में एंट्री कर दी प्रीती जिंटा प्रीती जिंटा अपने एक दोस्त की बर्धरी पार्टी में गई थी बर्दे पार्टी में एक डारेक्टर की प्रीती जिंटा पर नसर पड़ी डारेक्टर ने उन्हें विज्यापन का ओफर दे दिया इसके बाद प्रीती जिंटा की तो निकल पड़ी और उन्होंने फिल्मों की तरफ भी अपने कदम बढ़ा दिये अर्जुन रामपाल इंडिया की टॉप मॉडल्स में से एक रहे हैं मॉडलिंग करनी के बाद उन्होंने फिल्मों की रहा पकड़ी है अर्जुन रामपाल को पहली बार मॉडलिंग करने का मौका फैशन डिजाइनर रोहिद बाल ने दिया था दरसल रोहित बाल ने दिल्ली के एक डिस्को टेक में पहली बार अरजुन रामपाल को देखा और मॉटलिंग को ओफर दे दिया इल्याना डी क्रूज इल्याना डी क्रूज की मा एक होटेल में काम किया करती थी इलियाना डी क्रूस अपनी मा के साथ होटेल गई और इस तोरान होटेल मैनेचर ने उन्हें देखते हुए मौटलिंग करने की सला दे इसके बाद इलियाना डी क्रूस ने मौटलिंग और विग्यापन करना शुरू कर दिया अब तो वो फिल्म इंडस्ट्री में काफी आक्टिव हैं